आज का हमारा टॉपिक है यूज आफ आई एंड यू आई एंड यू हमें आज क्या करना है आई और यू को सेंटेंस में देखना है इसका यूज करना है ठीक है आई एम यानि मैं क्या हुआ मैं रोहन मैं रोहन हूँ आई एम यानि मैं एक बॉय आई एम आ बॉय मैं एक लड़का हूँ तो यहां जो आगे आया है, यह क्या है I, इसमें हमने किसका यूज किया है sentence में, I का यूज किया है, I am Rohan, I am a boy, first पर I आया है, यानि मैं Rohan हूँ, और मैं एक लड़का हूँ, next, I am Mania, यहां यूज हुआ है, I am Mania, मैं Mania हूँ, I am a girl, मैं एक लड़की, इस तरह से हमने यहां I का मैं यानि बताने के लिए यूज किया है sentence के अंदर, अब next हमाँ है you, यहां देखिए sentence में हमने you का यूज किया है, you are Mania, you का मतलब होता है तुम, क्या होता है, तुम, you are Mania and Sania, तुम, Mania और Sania हो, ठीक है, why are you are girls, you are girls, अब यहां भी हमारा you, यूज हुआ है आंगे, तुम, लड़किया हो, girls यानि दो से ज़्यादा, दो, तीन, एक, दो, ठीक है, you are Rohan, यहां you का use किया है, you are Rohan and Sohan, तो यह तुम, Rohan और Sohan हो, you are boys, तुम, लड़किया हो, तो यहां मारा I का use किया है sentence में, I का मतलब होता है मैं, I am, मैं and you, you miss होता है, तुम, तो यह हमारे I और you के sentence है, तो यहां हमें क्या use करना है, यहां पर I का use करना है, और you का use करना है, आईगा होता है मैं, और why are you, you miss तुम?